नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 23 March 2021 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर, वार के स्वामी मंगल देव को नमन कर मंगल की कामना करते हुए चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के पंचांग की। आज मंगलवार है, फाल्गुन मास शुक्ल पक्ष की आज नवमी तिथि है, जो प्रातःकाल दस बजकर के सात मिनट तक है और इसके पश्चात दशमी तिथि है। पुनर्वसु नक्षत्र है, रात्रि में दस बजकर के अट्ठावन मिनट तक, इसके पश्चात पुष्य नक्षत्र है। शोभन योग कौलव करण है। बात हुई पंचांग की। चंद्रमा आज मिथुन राशि में सायंकाल चार बजकर के इकतीस मिनट तक रहेंगे। इसके पश्चात कर्क राशि में प्रवेश कर जाएंगे और अभिजित मुहूर्त का समय दिन में ग्यारह बजकर के चालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर के उन्नीस मिनट तक का होगा। वहीं राहुकाल दोपहर तीन बजे से शाम साढ़े चार बजे तक। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य से चिरकाल तक लाभ लेना हो, ऐसे प्रत्येक कार्य को अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। ये अभिजित मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहु काल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। केंद्राधिपति दोष, इस दोष को समझना अत्यंत आवश्यक है। जन्म कुंडली में बहुत सारे दुर्योग निर्मित होते हैं, उन्हीं दुर्योगों में से एक दुर्योग है या दोष है केंद्राधिपति दोष। इस दुर्योग से, इस दोष से या इस दुर्योग के जन्म कुंडली में होने से जातक को कितना नुकसान होता है, आज इसकी चर्चा हम दिव्य महाप्रयोग में करेंगे। तो दिव्य महाप्रयोग की बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। राहु और मंगल युति बनाकर वृषभ राशि में संचरण कर रहे हैं, तो वहीं चंद्रमा का संचरण मिथुन राशि में जारी है। ये चंद्रमा आज सायंकाल राशि परिवर्तन करेंगे और राशि परिवर्तन करके अपनी खुद की राशि कर्क राशि में प्रवेश कर जाएंगे। केतु वृश्चिक राशि में संचरण कर रहे हैं, तो वहीं गुरु और शनि युति बनाकर मकर राशि में, बुध का संचरण कुंभ राशि में जारी है, तो वहीं सूर्य और शुक्र युति बनाकर मीन राशि में संचरण कर रहे हैं। तो ग्रह स्थितियां यथावत हैं। अब ये सारी ग्रह स्थितियां जो कि निर्मित हो रही हैं आपको किस प्रकार से आज प्रभावित करने वाली हैं, चाहे वो शश महापुरुष योग हो या गुरु और चंद्रमा का बनने वाला शकट योग, तो योग हो या दुर्योग किस प्रकार से आपको प्रभावित करेंगे। देवगुरु बृहस्पति के नक्षत्र में संचरण कर रहे ये चंद्रमा आज आपको किस प्रकार से प्रभावित करने वाले हैं, ये हम जानेंगे आगे राशिफल में। तो बाकी की ग्रह स्थितियां और चंद्रमा का गुरु के नक्षत्र में होना किस प्रकार से आपको प्रभावित करेगा, ये सब राशिफल की का विषय है। राशिफल में इसकी चर्चा होगी। ये है ग्रह स्थिति और इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया, यानी dainik rashifal तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्मराशि के आधार पर है, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। प्रिय दर्शकों, केंद्राधिपति दोष किस किस को लगता है? तो सभी शुभ ग्रहों को केंद्राधिपति दोष लगता है, चाहे वो चंद्रमा हो, चाहे वो बुध हो, चाहे वो देवगुरु हो, चाहे वो शुक्र हो, इन चारों ग्रहों को केंद्राधिपति दोष लगता है। अब आज मैं आपको इस दोष के बारे में कुछ विशेष बातें बताने जा रहा हूं, जरा समझिए। जैसे जन्म कुंडली में दुर्योग हुआ केमद्रुम योग, दुर्योग हुआ विष योग, गुरु चांडाल योग, अंगारक योग, क्या उसी श्रेणी का ये दुर्योग है कि केंद्राधिपति दोष क्या उसी प्रकार से प्रभावित करता है? मैं समझता हूं नहीं। ये दोष, ये जो मैंने दुर्योग अभी गिनाए उस प्रकार का दुर्योग नहीं है। फिर ये दुर्योग है क्या, इसके गहराई में जाना होगा, चूंकि ये राशिफल का विषय है। यहां मैं बहुत शॉर्ट में इसको बहुत छोटे तरीके से आपको समझाना चाहूंगा, आप समझने का प्रयत्न करिए। ग्रह जो शुभ ग्रह हैं वो लग्न कोई भी हो, जैसे वृषभ लग्न की कुंडली हो तो देवगुरु वहां अकारक हैं, लेकिन इसके बावजूद देवगुरु की जो शुभत्व वाली स्थिति है वो सदैव शुभत्व वाली वैसी ही रहेगी, लग्न कोई भी हो, लग्न कोई भी हो। अब ज्योतिष शास्त्र कहता है कि केंद्र के चारों घरों में पापग्रह अपना पाप प्रभाव नहीं देते। फिर से नोट करिए कि ज्योतिष शास्त्र कहता है कि केंद्र के चारों घरों में पापग्रह अपना पाप प्रभाव नहीं देते और शुभ ग्रह अगर उनकी राशि हो तो अपना शुभ प्रभाव नहीं देते। केंद्र में ही अगर उनकी राशि हो तो अपना शुभ प्रभाव नहीं देते, लेकिन अगर उनकी राशि न हो तो फिर शुभ ग्रह अपना शुभ प्रभाव ही देते हैं। ये केंद्राधिपति दोष को अब यहीं पर समझना है। अब जन्म कुंडली में चाहे वो किसी भी लग्न की कुंडली हो, शुभ ग्रह की महत्ता सदैव ज्यादा है, क्योंकि हमारे जीवन में हर जगह हमें शुभता की आवश्यकता है। संतान चाहिए हमें, विद्या चाहिए हमें, धन चाहिए हमें, ऊंचाई चाहिए हमें, सुख समृद्धि चाहिए हमें, ज्ञान चाहिए, सब गुरु देने वाले हैं। तो शुभता, शुभ ग्रह की जो शुभता है वो हमें सदैव चाहिए। अब कोई ऐसा ग्रह जो आपकी जन्म कुंडली में अपना शुभ प्रभाव ही खो दे तो जाहिर सी बात है कुंडली की एक बड़ी क्षति हुई। कोई शुभ ग्रह अपना शुभ प्रभाव खो दे तो जन्म कुंडली की एक बहुत बड़ी क्षति है। नवग्रह में से कोई भी एक शुभ ग्रह अगर अपनी शुभता को खोता है तो कुंडली इस क्षति की भरपाई नहीं कर सकती, तो कहा यह तो दोष लग गया, ये कुंडली कमजोर पड़ गई, वो चाहे लग्न कोई भी हो। हालांकि यहां पर केंद्राधिपति दोष के साथ इस बात को सदैव ध्यान रखिए कि अगर वो ग्रह अपनी ही राशि में हो, उदाहरणार्थ चंद्रमा अगर कर्क राशि में है केंद्र में, तो वो केंद्राधिपति दोष नहीं होगा। बुध अगर खुद की राशि में बैठे हैं यानी मिथुन में या कन्या में, तो वो केंद्राधिपति दोष नहीं होगा। गुरु खुद की राशि यानी धनु मीन में बैठे हैं केंद्र में, तो वो केंद्राधिपति दोष नहीं होगा। और शुक्र तुला वृषभ में केंद्र में बैठे हैं तो ये केंद्राधिपति दोष नहीं होगा। लेकिन केंद्र में ही गुरु की राशि हो और वो दूसरी किसी राशि में बैठे हो, यानी खुद की राशि में ना होकर के दूसरी राशि में, तो केंद्राधिपति दोष हुआ। क्यों हुआ ये समझ गए, क्योंकि राशि उनकी है केंद्र में और खुद की राशि होने पर वो अपना शुभ प्रभाव खो देते हैं, तो ये क्षति हुई जिसे केंद्राधिपति दोष कहा। अब सवाल उठता है कि जैसा मैंने कहा कि हमें यह विचार करना है कि केंद्राधिपति दोष क्या ये बाकी के जो बड़े दुर्योग हैं उस प्रकार उस समान का बड़ा दुर्योग है? तो ज्योतिष शास्त्र के अगर ध्यान इस बात को ध्यान से समझे तो शुभ ग्रह की शुभता को खो देना एक महानतम क्षति है, लेकिन ये कोई दुर्योग नहीं है। गौर करिएगा, ये दुर्योग नहीं है, एक दोष की स्थिति उत्पन्न हो गई कि इस शुभ ग्रह ने अपनी शुभता खो दी। अब मान लिया जाए कि किसी की जन्म कुंडली में केंद्राधिपति दोष है, तो क्या इस दोष से बाहर निकला जा सकता है? एकदम बड़ी आसानी से। देखिए, अगर आपकी जन्म कुंडली में लग्नपति बली अवस्था में है, अब उन्हीं को केंद्राधिपति दोष लग जाए तो बात ही अलग है, फिर उसके लिए दूसरा रास्ता चुनेंगे। जैसे बुध ही आपके लग्नपति हुए, गुरु आपके लग्नपति हुए और वो केंद्राधिपति दोष से ग्रसित हो गए, तो उस अवस्था में फिर दूसरा रास्ता। लेकिन अगर वो केंद्र में ग्रह अपनी राशि में बैठ, अपनी राशि में नहीं बैठा, केंद्र में उसकी राशि है और उसको केंद्राधिपति दोष लगा है, तो यहां सबसे पहले बता दूं कि अगर लग्न का मालिक बली अवस्था में है तो केंद्राधिपति दोष से चिंतित होने की आवश्यकता नहीं है। एक दूसरा, केंद्राधिपति दोष होने की अवस्था में वो जो भी ग्रह हो, उदाहरणार्थ देवगुरु बृहस्पति ही क्यों न हो, और आप किसी ऐसे लग्न के हो जहां पर देवगुरु कारक नहीं होते, तो भी आप अपनी जरूरत के हिसाब से, उदाहरणार्थ जब शिक्षा का समय हो, जब विवाह का समय हो, जब संतान की चाहत हो, जब जीवन काल में ऊंचाई की चाहत हो, धन समृद्धि की चाहत हो, उस समय विशेष पर ग्रह स्थितियों को देखते हुए गुरु के मंत्र का जप करना और गुरु के उपाय मंत्र जप के रूप में करके आप गुरु को बल प्रदान कर सकते हैं और उनका लाभ ले सकते हैं। वैसे ही आप गुरु से या बाकी के सूर्य से संबंधित लग्न के हैं आप, और यहां पर अगर आपको शुक्र केंद्राधिपति दोष में दिखाई पड़ रहे हैं तो जरूरत पड़ने पर शुक्र से संबंधित जब जरूरतें पड़ेंगी आपके जीवन काल में, चाहे वो दाम्पत्य सुख में कमी आ रही हो, तो वहां पर शुक्र का उपाय करके, शुक्र के मंत्र इत्यादि का जप करके, शुक्र से संबंधित उपायों को करके आप केंद्राधिपति दोष जन्य जो पीड़ा है उससे बच सकते हैं। तो फिर से याद रखिएगा कि केंद्राधिपति दोष जो है ये बाकी के दुर्योगों के समान कोई भयंकरतम दुर्योग नहीं है। यहां पर शुभग्रह अपनी शुभता खो देता है और ये कुंडली की अपूरणीय क्षति है। इसी बात को कहा जाता है केंद्राधिपति दोष, न कि ये कोई महानतम दुर्योग है। चलते हैं राशिफल की ओर। बात करेंगे राशियों के क्रम में। पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से पराक्रम भाव में संचरण कर रहे हैं, गुरु के नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं। शाम साढ़े चार बजे तक एक चंद्रमा बढ़िया है दिन आपके लिए। यूं समझ लीजिए कि आपकी क्षमताओं के प्रदर्शन का दिन है, हर क्षेत्र में सफलता मिलेगी। गुरु के नक्षत्र में संचरण कर रहे चंद्रमा आपको लाभ ही प्रदान करेंगे। शश महापुरुष योग का लाभ हर काम बनने वाला है, अचानक कोई बड़ा लाभ मिलने वाला है। कार्यस्थल पर भी आज का आपका दिन बढ़िया जाएगा। मंगलवार का दिन है, सो दिन का भी वार का भी प्रभाव होता है, सो इस बात का ख्याल रखिएगा कि वाणी में उग्रता का समावेश मत होने दीजिएगा। आपकी राशि से द्वितीय भाव में राहु और मंगल युति बनाकर अंगारक योग का निर्माण करके संचरण कर रहे हैं, अतः वाणी में कठोरता न आने दीजिए, नहीं तो नुकसान हो जाएगा, क्षति वाणी के कारण होगी। व्यापारियों को लाभ होने वाला है। एक्स्ट्रा आमदनी की स्थिति तो बन रही है, परंतु एक्स्ट्रा कमाने के चक्कर में अगर आप मेष राशि के हैं तो कोई गैर कानूनी काम मत करिएगा, नहीं तो फंसना तय समझिए, क्योंकि गोचर कुंडली में सूर्य बारहवें और शनि से दृष्टि, शनि की दृष्टि से दृष्ट हैं, अतः अवश्य फंसेंगे। और दूसरों की बातों में, दूसरों के कार्यों में दखलंदाजी से बचिए, नहीं तो अपमानित होना पड़ेगा। प्रेम संबंध के लिए दिन बढ़िया है।
दाम्पत्य जीवन में भी सब कुछ ठीक ठाक दिखाई पड़ रहा है। हाँ, गलत फहमी हो सकती है किसी दूसरे की बात में आकर के आप जीवन साथी पर शक कर लें, जीवन साथी के साथ मतभेद कर लें तो अलग बात। वैसे दाम्पत्य जीवन ठीक है, अब आपकी तरफ से बिगड़ता है तो आपको सावधान रहना चाहिए। किसी दूसरे की बात में आकर के जीवन साथी पर शक न शक न करें। विद्यार्थियों के लिए दिन सामान्यतया ठीक है, हालांकि पढ़ाई में थोड़ी रुकावट महसूस अवश्य करेंगे, कुछ कंफ्यूजन भी होगा। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में परिवार में किसी की सेहत बिगड़ सकती है, विशेष करके अगर घर में छोटे बच्चे हैं तो उनकी सेहत को लेकर के जरा सावधान रहिए और आपको नींद की कमी हो सकती है, सतर्क रहिए। लकी अंक आपके लिए दो, लकी कलर आपके लिए आज सिंदूरी है और आज रुद्राष्टकम का पाठ प्रातःकाल ही पाठ करिए, इससे फायदा मिल जाएगा आपको, विशेष फायदा। और निवेश इत्यादि करते हैं तो आप कर सकते हैं। वृषभ की हम बात कर लेते हैं। वृषभ राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से द्वितीय भाव में संचरण कर रहे हैं। ये चंद्रमा गुरु के नक्षत्र में है, सो सतर्कता बेहद जरूरी है। कार्यस्थल पर अपनी वाणी का प्रयोग कुछ इस तरह से करिए कि कोई आपकी बात का बुरा न माने। अगर आप चाहते हैं कि आपके सभी रुके हुए काम बने तो सतर्क रहिए। खान पान पर बेहद नियंत्रण रखिएगा, विशेषकर मद्यपान से तो दूरी बनाकर रखिएगा। मांसाहार से भी बचिए, पेटजन्य रोग की भयंकरतम समस्या होती दिखाई पड़ रही है। रुका हुआ पैसा वापस मिलने का योग बन रहा है, ये बात आपके पक्ष में है, परंतु आज गृह कलह से आपका मन खिन्न और उदास रहेगा। व्यापारी हैं तो व्यापारिक मामले में आज दिन उतार चढ़ाव भरा रहने वाला है। भाग्य वैसे तो आपके साथ है, काम बनेगा जरूर, लेकिन हर कार्य में रुकावट आने वाली है। और राज की बात किसी से बताना चाहते हैं, अपनी भावना किसी से शेयर करना चाहते हैं, आज न करिए। और प्रेम संबंध के लिए दिन सामान्यतया मैं ठीक देख रहा हूं। बात दाम्पत्य जीवन की करें तो यहाँ जीवन साथी से तू तू मैं मैं होती दिखाई पड़ रही है और विद्यार्थियों को सफलता के लिए पूरी कोशिश करनी पड़ेगी। जी तोड़ मेहनत के बाद ही सफलता। और सेहत में पेटजन्य रोगों की शिकायत है, खान पान का विशेष रूप से ध्यान रखना होगा। और नींद की शिकायत आपको हो सकती है, आंखों में जलन की शिकायत भी, तो इससे आपको ध्यान रखना होगा। लकी अंक आपके लिए आज दो, लकी कलर आपके लिए आज पर्पल है और प्रातःकाल ही आज चींटियों को शक्कर डाल दीजिएगा। निवेश आपको नहीं करना। मिथुन की अगर हम बात करें तो मिथुन राशि के जातकों के लिए देखा जाए तो गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि पर ही संचरण कर रहे हैं, गुरु के नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं। चंद्रमा राशिपति का राशि से भाग्यभाव में होना, कार्यस्थल पर कोई बड़ी और ऐसी जिम्मेवारी मिलने वाली है जो आगे चलकर के आपके लिए फायदेमंद होगी। नौकरी से जुड़े हुए हैं तो कोई भी गलत कार्य मत करिएगा, गैर कानूनी काम तो बिल्कुल ही नहीं करना है। सरकारी नौकरी में है तो बेहद सतर्क रहिए। और व्यापारियों की बात करूं तो निवेश नहीं करना। और एक और बात आपको बता दूं, पुराना निवेश ही आपको फायदा देगा। सो आज जैसा दिन बीत रहा है बीतने दीजिए, खर्च आपका बढ़ने वाला है। और साथ ही साथ कुछ नया करने की सोच रहे हैं तो अभी रुकिए, नया करने के लिए बहुत बढ़िया दिन नहीं है। किसी को पैसा उधार बिल्कुल मत दीजिएगा और प्रेम संबंध में कोई पुराना मसला था वो सुलझ जाएगा। प्रेमियों के लिए बहुत बढ़िया है दिन। दाम्पत्य जीवन भी ठीक ठाक देख रहा हूं। हाँ, जीवन साथी की सेहत जरूर आपको चिंतित करेगी और विद्यार्थियों के लिए ठीक नहीं है दिन, कंफ्यूजन की स्थिति है। विशेष करके अगर आप मैनेजमेंट और फाइनेंस से संबंधित सेक्टर से जुड़े हुए हैं तो विशेष करके आज आपका मन बहुत ज्यादा भटकने वाला है, भटकाव भरा है दिन। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो नींद की कमी, थोड़ी बेचैनी और किसी न किसी बात की चिंता आज पूरे दिन सताएगी। लकी अंक आपके लिए आज सात है और लकी कलर आपके लिए आज पिंक है। बटुक भैरव स्तोत्र सतनाम स्तोत्र का पाठ या श्रवण करिएगा, फायदा मिलेगा और निवेश ना करिएगा। कर्क की बात कर ले तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से बारहवें भाव में संचरण कर रहे हैं, गुरु के नक्षत्र में संचरण कर रही है चंद्रमा। शश महापुरुष योग का लाभ, लाभ की स्थिति बनी हुई है, असंभव आपके लिए कुछ नहीं है। जो जरूरी काम है उनकी सूची बनाइए, हर कार्य आसानी से पूरा होता हुआ दिखाई पड़ रहा है। पूरे दिन व्यस्तता बनी रहेगी। यात्रा आपके लिए लाभप्रद रहने वाली है और नौकरी कर रहे लोगों के लिए दिन बहुत बढ़िया है। हालांकि षड्यंत्र में फंस सकते हैं, इस बात की संभावना है, अतः सतर्क होकर के कार्य करिए। हालांकि मैं एक बात बता दूं कि करियर में जिससे भी जिस प्रकार की आपको मदद की आवश्यकता होगी वो मिल जाएगी। और व्यापारियों की बात करूं तो व्यापारियों के लिए दिन सामान्यतया मैं ठीक देख रहा हूं। पैसों के मामले में सोच समझ करके ही निर्णय लेना होगा, चीटिंग हो सकती है आपके साथ और कोई बड़ा डिसीजन लेना है तो जानकार की राय से ही लीजिएगा। दाम्पत्य जीवन सामान्यतया ठीक रहने वाला है। बाहर किसी का गुस्सा अगर जीवन साथी पर निकालेंगे तब तो मुश्किल ही है। प्रेमी के साथ आज अनबन की संभावना है, आपको शांत रखना हो, रहना होगा, अपना व्यवहार सकारात्मक रहना होगा, रखना होगा, सब ठीक हो जाएगा। और विद्यार्थियों की बात करूं तो अच्छी सफलता मिलने वाली है। आज मन पढ़ाई में लगेगा, आप पढ़ाई में ध्यान भी देंगे। सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो सेहत में आज थोड़ी परेशानी हो सकती है, विशेषकर कफ जन्य रोगों से परेशानी, तो सतर्क रहिएगा। लकी अंक आपके लिए आज तीन, लकी कलर आपके लिए आज लाल है। निवेश सतर्क और सावधान होकर के आप कर सकते हैं। आज रुद्र सूक्त का प्रातःकाल ही पाठ अथवा श्रवण कर लीजिए। सिंह राशि की बात कर लेते हैं। सिंह राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से लाभ भाव में संचरण कर रहे हैं, गुरु के नक्षत्र में संचरण कर रही है चंद्रमा आपके लिए बेहद खास श्रेष्ठ हैं। वैसे देखा जाए तो आपके राशिपति राशि से अष्टम में संचरण कर रहे हैं, सो कार्यस्थल पर थोड़ी मानसिक अशांति और परेशानी तो रहेगी, परंतु वेतन वृद्धि या किसी और तरीके से लाभ की स्थिति दिखाई पड़ रही है और नौकरी में बदलाव का विचार कर रहे हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं। यह समय आपके लिए बहुत बढ़िया है। घर परिवार का माहौल भी बहुत बढ़िया और कोई महत्वपूर्ण कार्य जो बहुत दिनों से आप पूरा करना चाहते थे वो आज के आज पूरा हो सकता है, या कोई नया कार्य प्रारंभ करने की सोच रहे हैं तो वो कर सकते हैं। यानी मिला जुला करके देखा जाए तो हर प्रकार से दिन बढ़िया। कहीं कोई इंटरव्यू देने वाले हैं तो आज आपको सफलता मिलेगी। व्यापारियों के लिए दिन बढ़िया है। कोई बड़ा निवेश करने की सोच रहे हैं तो करिए और कमीशन से जुड़े फील्ड में आप काम करते हैं तो जबरदस्त लाभ मिलता हुआ दिखाई पड़ रहा है। प्रेम संबंध के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। रिश्तों में अगर कोई परेशानी है तो बड़ों की मदद लीजिए या प्रयत्न करिए, प्रेम संबंध में सुधार हो जाएगा। दाम्पत्य जीवन सामान्यतया ठीक दिखाई पड़ रहा है। हाँ, जीवन साथी की सेहत को लेकर के थोड़ी चिंता होगी। जीवन साथी का कोई पुराना रोग फिर से परेशान कर सकता है। विद्यार्थियों के लिए बहुत बढ़िया है दिन, सफलता प्रदायक है आज का दिन, सफलता मिलने वाली है। और सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो चोट चपेट की घटना घटित हो सकती है, सो जो वाह, सर, जरा वाहन चलाते समय सावधान रहिएगा और सिरदर्द की शिकायत हो सकती है, इसे लेकर के भी सावधान रहिए। लकी अंक आपके लिए आज तीन, लकी कलर आपके लिए आज नीला है। निवेश आप अवश्य करें और आज आपको देवी सूक्त का पाठ कर लेना चाहिए, इससे विशेष लाभ मिलेगा। बात कर लेते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से दसम भाव में संचरण कर रहे हैं। गुरु के नक्षत्र में संचरण कर ये चंद्रमा चिंता और परेशानी लाएंगे। कार्यस्थल पर कुछ परेशानी या यूं समझ लीजिए कि अधिकारियों से जिस प्रकार के सहयोग की उम्मीद थी, अपेक्षा थी, वो अपेक्षा पूर्ण होती दिखाई नहीं पड़ रही है। तो जरा सतर्क रहिएगा और साथ ही साथ जो आपके साथ के लोग हैं, जो आपके सहयोगी हैं, वो भी आपके खिलाफ षड्यंत्र रचेंगे। हालांकि एक बात आपको बता दूं कि आज आपके दुश्मन खुद की गलतियों से ही आपसे हारेंगे, पर आपको कोई बड़ा निर्णय नहीं लेना है। जो भी निर्णय लीजिए सोच समझ करके, अपने आप को परिपक्व बना करके रखिए और जितना हो सके सकारात्मक सोच रखिए। व्यापारी हैं तो व्यापार में लाभ की स्थिति कम रहेगी, कोई बड़ा निवेश नहीं करना। हाँ, लंबे समय के लिए आप निवेश करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं। और किसी से बातचीत में बहस की संभावना है, सो बातचीत करने के दौरान सतर्क और सावधान रहिए। प्रेम संबंध के लिए दिन मैं अच्छा देख रहा हूं, कहीं कोई दिक्कत नहीं, संबंध में मजबूती आएगी, स्थायित्व होगा। और विद्यार्थियों के लिए ठीक नहीं है दिन, उहापोह भरा रहने वाला है। क्या करें क्या ना करें, इसको पढ़ें किसको पढ़ें नहीं मत, आज कहीं ना कहीं मन अशांत और दिन व्यर्थ होने वाला है। सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो थकान और नींद की कमी रहने वाली है, तो स्वास्थ्य में थोड़ी परेशानी होगी। भोजन के मामले में जरा सतर्क रहिएगा और त्वचाजन्य रोग से ग्रसित हैं तो परेशानी बढ़ने वाली है। लकी अंक आपके लिए आज नौ, लकी कलर आपके लिए आज सफेद। निवेश आपको नहीं करना चाहिए और आज पुरुष सूक्त का पाठ या श्रवण करिए प्रातःकाल ही, इससे विशेष फायदा मिलेगा। तुला की बात कर लेते हैं। तुला राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से भाग्यभाव में संचरण कर रहे हैं, गुरु के नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं चंद्रमा। वहीं देखा जाए तो शश महापुरुष योग का आपको लाभ मिल रहा है।
योजनाबद्ध ढंग से काम करिए, तभी आपको फायदा होगा। कार्यस्थल पर तनाव दिखाई पड़ रहा है, आपको अपने लक्ष्य पर ध्यान केंद्रित करना होगा। रुका हुआ पैसा वापस न मिल पाने के कारण मन व्यथित रहेगा और व्यवसाय में जिस तरह के लाभ की आपको अपेक्षा थी वो लाभ मिलने वाला नहीं है। पूर्व से आ रही समस्या का समाधान न हो पाने के कारण आज आपका मन चिंतित और बेचैन रहने वाला है। किसी से किसी भी प्रकार के विवाद में न पड़िएगा, विवाद में पड़ने से बचिए। दाम्पत्य जीवन की अगर हम बात कर लेते हैं तो वो सामान्य रहने वाला है, बल्कि दाम्पत्य जीवन में ये बात जरूर अच्छी है कि पूर्व से आ रही कोई परेशानी, कोई गलतफहमी है तो वो दूर हो जाएगी। प्रेम संबंध के लिए दिन सामान्यतः ठीक है और संबंधों में अगर कोई खटास है तो उसे दूर करने का आज आपको प्रयत्न करना चाहिए। विद्यार्थियों की बात करूं तो मन पढ़ाई में थोड़ा कम लगेगा और सफलता के दृष्टिकोण से मैं बहुत श्रेष्ठ दिन आज विद्यार्थियों के लिए नहीं कह सकता। स्वास्थ्य की बात करें तो पेट संबंधी रोग की संभावना है, ध्यान रखिएगा। और अगर आप मधुमेह के रोगी हैं तो विशेष परेशानी बढ़ेगी, सो अपना विशेष ध्यान रखिए। खान पान का विशेष रूप से ध्यान रखिए। लकी अंक आपके लिए आठ, लकी कलर आपके लिए आज स्काई ब्लू। निवेश आप ना करें और आज आप प्रातःकाल ही गोग्रास अपने खाने में से अवश्य निकाल दीजिएगा। बात वृश्चिक राशि की कर लेते हैं। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर क्या रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके अष्टम भाव में संचरण कर रहे हैं। गुरु के नक्षत्र में संचरण कर रहे चंद्रमा मंगलवार का दिन मंगल की दृष्टि आपकी राशि पर। अपने व्यवहार में लचीलापन रखिएगा, क्रोध पर नियंत्रण रखिएगा और जरूरत पड़ने पर सलाह लेते रहिएगा। विशेषकर जीवन साथी से, जो आपके अपने शुभचिंतक हैं, उनसे सलाह लेने में संकोच मत करिए। दिन बहुत बढ़िया बीतने वाला है। कार्यस्थल पर भी आपका प्रभाव सबके ऊपर सकारात्मक रहेगा और किसी न किसी की मदद भी आपको मिलती रहेगी। धन को लेकर के चिंतित हैं, धन के मामले, धन को लेकर के परेशान हैं तो समझ लीजिए मदद मिलेगी और धन मिलने से आपके काम होने वाले हैं। और व्यापारियों के लिए भी आज का दिन बहुत बढ़िया है, धन लाभ होने वाला है। नए कारोबार की रूपरेखा अगर बनाने की सोच रहे हैं तो आज बनाइए। हालांकि गोचर कुंडली में चंद्रमा अष्टमस्थ है, पर फिर भी दिन बढ़िया है, अचानक धन लाभ की स्थिति बनी हुई है। विवाह का प्रस्ताव आपको मिल सकता है, इस मामले में दिन बढ़िया है। प्रेम संबंध के लिए दिन बहुत बढ़िया है। प्रेमी के साथ अगर मतभेद था तो वो मतभेद दूर होने वाला है। प्रेमी की भावनाओं का सम्मान करिए। और विद्यार्थियों की बात करूं तो मेहनत थोड़ी ज़्यादा करनी पड़ेगी शिक्षा के दृष्टिकोण से, तब जाकर के सफलता मिलेगी। और सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो आज कफ जन्य रोगों से की शिकायत और कमर दर्द की शिकायत आज आपको रह सकती है। लकी अंक छह, लकी कलर आपके लिए आज केसरिया। और आज आप निवेश कर सकते हैं। बजरंग बाण का प्रातःकाल ही पाठ कर लीजिएगा, विशेष लाभ मिलेगा। धनु की बात कर लेते हैं। धनुराशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से सप्तम भाव में संचरण कर रहे हैं। दिन बहुत ही शुभ है।
गुरु के नक्षत्र में संचरण कर रहे चंद्रमा आपको विशेष रूप से प्रभाव देने वाले हैं, जिससे भी आप मिलेंगे उसका, उसके ऊपर आपका प्रभाव पड़ेगा। लाभ की उम्मीद बनी हुई है। विशेष करके ऋण इत्यादि लेने के लिए आपने प्रयत्न किया हुआ है तो काम बनेगा, धन आने वाला है, काम होगा। माता पिता, भाई बहन, हर किसी का सहयोग मिलता हुआ दिखाई पड़ रहा है। नौकरी पेशा, व्यापारी वर्ग दोनों के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया मुझे दिखाई पड़ रहा है। जरूरत पड़ने पर पार्टनर से धन संबंधी सहयोग भी मिलेगा और पार्टनरशिप में आप व्यापार करते हैं तो सफलता तो मिलनी ही है। आज आपको अपनी वाणी पर, अपने मन पर, दोनों पर ही नियंत्रण रखना है। प्रेम संबंध के मामले में सावधानी बेहद जरूरी है। प्रेमी का मूड कब बदल जाए कह नहीं सकते। प्रेम संबंध के मामले में थोड़ी परेशानी दिखाई पड़ रही है। और विद्यार्थियों की बात करूं तो सफलता का योग है, जबरदस्त योग है। विशेष करके कोई इंटरव्यू इत्यादि देने वाले हैं, कोई प्रतियोगी परीक्षा देने वाले हैं तो जबरदस्त सफलता की स्थिति दिखाई पड़ रही है। जीवन साथी की सेहत में अगर कोई परेशानी थी वो परेशानी दूर हो जाएगी। आपके स्वास्थ्य में भी कहीं कोई चिंता नहीं। हाँ, थोड़ा मन अशांत या मन में भटकाव हो सकता है, बाकी सेहत कहीं कोई दिक्कत नहीं। लकी अंक आपके लिए दो, लकी कलर आपके लिए आज पिंच और निवेश आपको करना है। आज हरी सब्जियों का दान आज किसी जरूरतमंद को या हो सके तो सन्यासी को करिए, विशेष फायदा मिलेगा। मकर की बात कर लेते हैं। मकर राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से षष्ठम भाव में संचरण कर रहे हैं, गुरु के नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं चंद्रमा आज चिंता का कारण उत्पन्न कराएंगे। स्वास्थ्य में परेशानी, पेटजन्य रोगों की शिकायत और वहीं किसी सामाजिक कार्यक्रम का हिस्सा बन रहे हैं तो बेहद सतर्क और सावधान रहिए। वाणी के कारण हो सकता है थोड़ी परेशानी हो जाए, अपमानित होना पड़ सकता है, अपमानजन्य स्थिति बनेगी। हालांकि किसी पुराने दोस्त से आज आपकी मुलाकात होने वाली है। जरूरत पड़ने पर माता-पिता से आपको सहयोग मिलेगा। प्रयत्न करना होगा हर कार्य में। सफलता चाहते हैं तो हर कार्य में प्रयत्न करने के लिए तैयार रहिए और कार्यस्थल पर काम की अधिकता रहेगी। काम से पीछा मत छुड़ाइएगा, काम से भागिएगा मत, ईमानदारी के साथ काम करिए। कोई शुभ सूचना आपको मिलने वाली है, इस मामले में दिन बहुत बढ़िया है। और करियर के प्रति आपको पूरी तरह से सावधान रहना होगा, तभी दिन अच्छा बीतेगा। व्यापारियों के लिए दिन सामान्य है, बहुत लाभ की स्थिति में नहीं देख रहा हूं। नया वाहन खरीदने का मन बना रहे हैं तो तुरंत कोई फैसला मत करिएगा, या कोई अचल संपत्ति या कोई बड़ी प्रॉपर्टी खरीदने की सोच रहे हैं तो तुरंत कोई फैसला मत लीजिएगा, इससे आपको नुकसान हो जाएगा। तो जल्दबाजी में ऐसा कोई फैसला नहीं लेना है। प्रेम संबंध के लिए दिन सामान्यतया मैं ठीक देख रहा हूं और विद्यार्थियों के लिए अगर कोई नया कोर्स शुरू करने की सोच रहे हैं तो दिन बहुत बढ़िया। ब्लड प्रेशर के मरीजों को जरा सावधान रहना चाहिए और कफ जन्य रोगों से भी परेशानी हो सकती है, सतर्क रहिएगा। लकी अंक आपके लिए आज आठ, लकी कलर है आपके लिए आज पीला। निवेश आप ना करें और दूध का दान किसी गरीब बच्चे को या अनाथ आश्रम में या किसी अनाथ बच्चे को दूध का दान कर दीजिएगा, विशेष फायदा मिलेगा। कुंभ की बात कर लेते हैं। कुंभ राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके पंचम में संचरण कर रहे हैं, गुरु के नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं चंद्रमा। देखा जाए तो थोड़ी चिंता, थोड़ी परेशानी लाएंगे। हालांकि आपका पूर्वानुमान सही होगा, पर फिर भी दिन बहुत बढ़िया है, फायदा देने वाला है ऐसा नहीं कह सकता। शेयर मार्केट में निवेश ना करिए।
जिस तरह की खुशी, जिस तरह की सफलता आज आपको मिलनी चाहिए थी वो मिलती दिखाई नहीं पड़ रही है। नौकरी पेशा और व्यापारी वर्ग दोनों के लिए दिन सामान्य देख रहा हूं। बिना सोचे समझे बोलने से बचना है। जीवन साथी से बेवजह विवाद की संभावना है, इससे भी बचना है। और प्रेम संबंध के लिए दिन सामान्य देख रहा हूं, प्रेम संबंध में कोई समस्या नहीं है। विद्यार्थियों के लिए भी देखा जाए तो सामान्य है, मैं बहुत श्रेष्ठ दिन नहीं कहूंगा क्योंकि कंफ्यूजन की स्थिति बहुत ज्यादा है। और सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो सेहत में उतार चढ़ाव की स्थिति रहेगी, सेहत के मामले में थोड़ी परेशानी है। तो वहीं पुराने रोग भी आपको परेशान कर सकते हैं, सेहत के मामले में सतर्कता जरूरी है। लकी अंक आपके लिए आज 9 होगा और लकी कलर आप आज के लिए आपका बादामी है। निवेश आप ना करें और बटुक भैरव स्तोत्र सतनाम स्तोत्र का पाठ या श्रवण कर लीजिए, इससे फायदा मिलेगा, लकी आपके फायदा मिलेगा। और बात मीन की कर लें तो मीन राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से चतुर्थ भाव में संचरण कर रहे हैं, गुरु के नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं चंद्रमा, बहुत बढ़िया। हर तरह के मामले में आपको बस शांत और एकाग्र होकर के सकारात्मक सोच रख करके विचार करना है, सफलता मिलेगी। दिन बेहद आनंद से बीतने वाला है, आपकी हर कोशिश सफल होगी। कार्यस्थल पर किसी को भी आप अपनी राय से आसानी से सहमत कर लेंगे। मिला जुला करके हर प्रकार से दिन आपका बढ़िया बीतने वाला है। व्यापार, नौकरी, हर क्षेत्र में, हर संबंध में आपको सफलता मिलेगी। और पूर्व से चला रहा कोई विवाद है तो वो विवाद भी आसानी से सुलझने वाला है। कोई नया कार्य प्रारंभ करने की सोच रहे हैं, कोई बड़ा कार्य प्रारंभ करने की सोच रहे हैं तो आज कर सकते हैं। पुराने प्रेमी से आपकी मुलाकात होने वाली है, जिससे दिन खुशनुमा हो जाएगा। और विद्यार्थियों को थोड़ा परेशान होना पड़ सकता है, लेकिन विद्यार्थियों के लिए भी दिन बहुत बढ़िया है। सतर्क होकर के आप पढ़ाई करिए, कहीं कोई विशेष दिक्कत नहीं है। सेहत के दृष्टिकोण से सावधान रहिए, सेहत में कोई विशेष परेशानी तो नहीं, लेकिन आलस्य और थकान रहेगा, नींद की थोड़ी कमी भी आपको हो सकती है। लकी अंक आपके लिए आज एक, लकी कलर आपके लिए आज मैजेंटा। निवेश आपको करना है और आज सिद्ध कुंजिका स्तोत्र का पाठ या श्रवण कर लीजिएगा, पूरा दिन मंगल ही मंगल हो जाएगा। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों का पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।